साथियों, हर मुश्किल हाला, हर लडाई, कुछ ने कुछ सबक देती है, कुछ ने कुछ सिखा करके जाती है, सीख देती है, कुछ संभावनाओं के मार्ग बनाती है, और कुछ नई मंजिलों की दिशा भी देती है इस परिस्तिती में आप सब देश्वासियों ने जो संकल्प शक्ति दिखाई है, उससे भारत में एक नए बडलाव की शुरुवाद भी हुई है, हमारे बिजनेस, हमारे दप्तर, हमारे सिक्षन सोस्तान, हमारा मेडिकल सेक्टर, हर कोई तेही से नए तकनीकी बडलावों की तरब भी बड़ रहे हैं, टेक्नोलोजी के फ्रंट पर तो वाकई ऐसा लग रहा है, कि देश का हर इनोवेटर, नई परिस्तितियों के मताबिक, कुछ न कुछ नया निर्मान कर रहा है, साथियों, देश जब एक टीम बन करके काम करता है, तब क्या कुछ होता है, ये हम अ बाग और समस्तान, राहत के लिए मिल जूल करके, पूरी स्पीड से काम कर रहे हैं, हमारे एवियेशन सेक्टर में काम कर रहे हैं लोग हो, रेलिवे कर्मचारी हो, ये दिन रात महनत कर रहे हैं, ताकि देश वाशियों को कम से कम समस्या हो, आप एसे साहित बहुत लोगों को मालूम होगा कि देश के हर हिस्से में दवाईयों को पहुँचाने के लिए लाइफ लाइन उडान नाम से एक विशेस अभियान चल रहा है, हमारे इन साथियों ने इतने कम समय में देश के भीतर ही तीन लाग किलोमेटर के हवाई उडान भरी हैं और पान सो टन से अधी मेडिकल सामगरी देश के कौने कौने में आप तक पहुचाया है, इसी तरह रेलवे के साथ ही लोकडाउन में भी लगातार मैनत कर रहे हैं ताकि देश के आम लोगों को जरूरी वस्तूओं की कमी न हो, इस काम के लिए भारत के रेलवे करिब करिब 60 से अधिक रेलमार्क सोसे भी जादा पार्सल ट्रेन चला रही है, इसी तरह दवाओं की आपूर्ति में हमारे डाक विभा के लोग बहुत एहम भूमी का दिभार है, हमारी सभी साथी सच्चे अर्थ में कौरोना के वारियर ही है, साथियों प्रधान मंत्री गरीब कल्यान पैकेज के तहट गरी ऐसे सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं, बृद्धवस्ता पैंशन जारी की गई है, गरीबों को तीन महने के मुप्त गैस सिलिंडर, रासन जैसी सुविधाय भी दी जा रही हैं, इन सब कामों में सरकार के अलग-लग विभागों के लोग, बैंक्टिंग सेक्टर के लोग एक टीम की तरह दिन रात काम कर रहे हैं, और मैं हमारे देश के राज्य सरकारों की भी इस बात के लिए प्रसमसा करूँगा, कि वो इस महामारी से निपटने में बहुत सक्रिय भूमी का निभा रही हैं, स्थानी ये प्रशासन, राज्य सरकारे जो जिम्मेदारी निभा रही हैं, उसकी कोरोना की खिलाब लड़ाई में बहुत बड़ी भूमी का है, उनका ये परिश्रम बहुत प्रसमसली है